रायसेन सिलवानी से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट। अचानक आई बाढ़ में नदी में बहे ट्रैक्टर ट्राली। सिलवानी सोमवार की शाम सिलवानी खमखुआ प्रतापगढ़ मार्ग पर अचानक आई बाढ़ में ट्रैक्टर ट्राली बह गए। प्राप्त जानकारी के अनुसार ट्रैक्टर ट्राली में ईंट, लोहा, सीमेंट लेकर सिलवानी से बर्रा पौड़ी जा रहे थे। जंगल से बहकर आने वाली नकटी नदी में अचानक बाढ़ आ गई। बाढ़ के बहाव में ट्रैक्टर ट्राली बह गए। बाढ़ के बहाव में ट्रैक्टर ट्राली पलटे और फिर बहने लगे। ट्राली में रखी लोहा, सीमेंट, ईंट सब कुछ बह गई। ट्रैक्टर ट्राली अतीक खान सिलवानी का बताया जा रहा है। ट्रैक्टर चालक ने बताया कि वह नदी क्रॉस कर रहा था कि अचानक बाढ़ आने से ट्रैक्टर ट्राली के साथ वह भी बह गए थे। हम चूंकि तैरकर वापस किनारे पर लग गए थे, पर ट्रैक्टर ट्राली बह गए, उसमें भरी हुई ईंट, रेता, गिट्टी सारी चीजें बह गई। सिलवानी से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट। सिद्धार्थ शंकर प्रताप सिंह बुंदेला भूसौर ने पद यात्रा कर भगवान मंगेश्वर के जल अभिषेक किया। सावन सोमवार के पावन पर्व पर सिद्धार्थ शंकर प्रताप सिंह बुंदेला ने भूसौर के शिवजी के मंदिर में जल चढ़ाकर हजारों से भक्तों ने हर हर महादेव के जयकारों के साथ पद यात्रा साढ़े दस बजे शुरू की। मझोटा रनगुमा गांव में शिव भक्तों का फूल मालाओं से जोरदार स्वागत किया गया। बमीठा सुदपुरा सिद्धार्थ शंकर प्रताप सिंह बुंदेला की महिलाओं एवं बच्चियों ने सिर पर रखकर कलक, कलश रखकर शिव भक्तों की पदयात्रा का स्वागत किया एवं तुलादान किया गया। पीरा टुकड़ी जटकटा में पदयात्रियों ने स्वागत हुआ। खजुराहो पहुंचते ही शिव भक्तों का जोरदार स्वागत किया गया। शिव भक्त पदयात्रा में खजुराहो के विश्व प्रसिद्ध मंदिर मांगतेश्वर मंदिर में हर हर महादेव के जयकारों के साथ मांगतेश्वर भगवान का जल अभिषेक किया गया। सिद्धार्थ शंकर प्रताप सिंह बुंदेला के जलाभिषेक कलश पदयात्रा का राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विषय बन गया। यह पदयात्रा काफी सफल रही और शिथिल पड़े कांग्रेसियों में जनचेतना जागृति का काम करेगी जल अभिषेक। कलश यात्रा के बाद पूर्व विधायक शंकर प्रताप सिंह बुंदेला भी शामिल रहे। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट।